हे गाईस दिस इस पावन एंड यूर वाचिंग स्टेडी स्किल सक्सेश तो फ्रेंस नीट एक्जाम 2020 को लेकर स्टूडेंस को काफी कन्फूजन हो रहा है तो उसी कन्फूजन को सबसे पहले हम दूर करेंगे और उसके बाद जानेंगे कि आज का आपका नीट स्टूडेंड में करोना वाइरस की सिचुएशन है और कोई भी जो बिग अप्रूजमेंट है हमें देखने को नहीं मिला है स्मॉल जमॉल हो रहे हैं लेकिन कोई बड़ा एक्जामिनेशन होना लगबग इंपॉसिबल है तो इस परकार के सिचुएशन को देखते हुए मई नीट के examination को state wise conduct करवाय जाएगा देखिए हो सकता है लेकिन इसको लेकर अभी तक कोई भी official update नहीं आया है और जब तक MHRD या फिर NTA द्वारा या फिर Central Government द्वारा ये नहीं बोला जाता कि नीट को state level पर conduct करवाय जाएगा तब तक हम ये नहीं कह सकते कि नीट को state level तक conduct करवाय जा सकता ठीक है ये impossible नहीं है possible हो सकता है लेकिन अब भी इसके बारे में कोई भी information नहीं मिली है अब बात कर लेते हैं आज की अपनी news पर तो आज है 28th April 2020 और आज की ये मैथपुन खबर है MHRD की तरफ से MHRD जो chief है डोक्टर रमेश पोक्रिया निशंग उन्होंने interview दिया और interview में उन्होंने बताया कि कब तक आपके जो exams है वो conduct करवाय जा सकते हैं तो आज की मैथपुन खबर है तो वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं के सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजे क्योंकि ऐसी ही मैथपुन अपडेट्स आपको इस चैनल पर मिलने वाली है चुरू कर लेते हैं और उससे पहले अगर आप इस्टाग्राम यूजर है और आपको नीट से रिलेटेट कोई भी किसी भी तरह का कंफ्यूजन है तो आप इस्टा पर हमें अपना जो कंफ्यूजन है वो चैट्स के जरीए पूस सकते हैं आप सिंपली मैसेज कीजिए मैं आपका जो आंस्वर ह नहीं होता इसलिए मैंने यह किया है अकाउंट नीचे आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर सिंपली आप इंस्टाग्राम पर जाएए सर्च कीजिए स्टेडी स्क्सेस आपको हमारा अकाउंट जो है वो मिल जाएगा साथ में यहां पर सो मैनी जो इग्जाम्स को लेकर है अब CBSC के बोर्ड एक्जाम्स कितना जादा मैतव रखते हैं या आप सभी को पता होगा अपने में से बहुत से स्टूडेंस अभी तक 12-15 के एक्जाम्स नहीं दिये तो उनके भी 12-15 के एक्जाम्स हैं इसी के साथ साथ जब तक CBSC के बोर्ड अब कब होंगे CBSC के बोर्ड एक्जाम इस पर मानव संसादन विकास मंतरी ने कुछ बोला है क्या बोला है कि मानव संसादन विकास मंतरी रमेश पोक्रियाल निशक ने आज सोशल मीडिया के जरिए अभिवावकों से उन तमाम मुद्दों पर बात की जिसका सामना स्टूरें लॉकडाउन के दौरान कर रहे हैं इस दौरान अभिवावकों की तरफ से सबसे ज़्यादा स्वाल बोर्ड के पेंडिंग एक्जाम के बारे में पूछे गए इस बारे में बात करते हुए मंतरी ने कहा कि 83 सुब्जेक्ट्स के एक्जाम अभी पेंडिंग है इसमें से सिर ऐसे में पेरेंट्स उन्हें अजादी से पढ़ने दे उन पर पढ़ाई को लेकर किसी तरह का दवाप नया बनाए इसके साथ ही पेरेंट्स इस बात का भी दियान रखे कि परिक्षाओं की तारीकों का ऐलान होने के बाद स्टूडेंस परिक्षा में शामिल होने के लिए त्यार हैं वहीं बोर्ड रिजल्ट के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा कि सीब्यसी जल्द ही कौप्या जांचने की प्रिक्रिया शुरू करने की कोशिश कर रहा है जिन सुब्जेक्ट्स के एक्जाम कैंसिल हो गए हैं उन सुब्जेक्ट्स का इवेल्यूशन भी पड़ाई कर सकते हैं जहां तक कम समय की बात है तो सीबीसी को नया आकाडमिक क्लेंडर जारी करने के लिए निर्देश जारी तो इन्होंने बोला है कि lockdown खत्म होने के बाद exams नहीं करवाये जाएंगे बलकि lockdown खत्म होने के बाद स्तिती सुदरने पर आपके जो exams है वो conduct करवाये जाएंगे सबसे पहले priority जो है वो CBSC के board exams को दी जाएगी उसके बाद JEE के examinations को क्योंकि JEE को अपना advance भी करवाना है तो उसको लेकर सबसे पहले JEE को दिया जाएगा उसके बाद अपनी आएगी NEET की बारी और NEET का examination एक दिन में conduct करवा लिया जाएगा लेकिन offline है तो इससे पहले security वगेरा को लेकर भी इनको पहले 10-15 दिन लगते थे लेकिन अब इतना time नहीं दिया जाएगा तो कम से कम 5-7 दिन हम मान के चलते हैं इनको security के लिए दिये जाएगी CBSC उसके बाद JEE और उसके बाद आपका NEET का examination जो है वो लिया जाएगा तो यह पूरा का पूरा important update था आप सभी students को लेकर उमीद करता हूँ अब जो आपका confusion वगरा है वो सभी दूर होगे होगे ठीक है अगर फिर भी आपका कोई confusion रहता है आप personally मेरे से discuss करना जाते हैं तो आईए Instagram पर हमें follow कीजिए और जो भी अपना message है वो message में लिखिए हम उसका answer जरूर देगे टेलिग्राम चैनल को जोईने किया है तो टेलिग्राम चैनल को जोईन कर सकते हैं simply play store से डाउनलोड कीजिए टेलिग्राम एप्लिकेशन उसमें सर्च की यह study skill success आपको हमारा चैनल मिल जाएगा उसी के साथ आज यहां पर आपको मेजर और माइनर प्रैक्टिस सेट मेविए के शोट नॉट्स रिवीजन कोर्स प्रिविए से और जितना भी नीट का study material हिंदी प्लस इंग्लिश दोनो से भी आप इसको प्राप्त कर सकते हैं और बहुत से students यहां पर add है और एक discussion group भी है तो आपको कोई infusion रहता है तो उसमें आप discussion भी कर सकते हैं यह थी आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जुरूर बताईएगा वीडियो को like and share करिएगा and चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर लीजीगा क्योंकि ऐसी ही मैतरपुन अपडेट्स आपको इस चैनल पर मिलने वाली है फिलाल आज के लिए इतना ही मिलते है next वीडियो में तब तक के लिए good luck and have a next day